हेलो एवरीवन, आज का हमारा प्रॉब्लम ऑफ द डे है जंप गेम। इस क्वेश्चन में हमको क्या करना है, हमको एक अरे में हर इंडेक्स पे हमको कह रखा है कि हम कितनी जंप्स आगे बढ़ सकते हैं। जैसे मैं इस इंडेक्स से टू जंप्स आगे ले सकता हूँ, या तो मैं वन इंडेक्स पे आ सकता हूँ या मैं सेकंड इंडेक्स पे आ सकता हूँ। अब मुझे इस क्वेश्चन में क्या बताना है, मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स कि मैं last index of the array पे आ जाऊँ। ऐसे मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स लो, जैसे यहाँ से मैं टू इंडेक्स की जंप्स ले सकता हूँ, अब मैं यहाँ से थ्री की भी ले सकता हूँ, वन की भी ले सकता हूँ, तो ऑब्वियसली मैं थ्री इंडेक्स तीन इंडेक्स की लूँगा, राइट। तो वन टू थ्री, तो मैंने फर्स्ट जंप यहाँ पे ली, सेकंड जंप मैंने यहाँ पे ली, and I was on the last index of my array. तो मेरा आंसर क्या हो गया, टू हो गया, ठीक है। एक बार इसका ड्राई रन करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा अरे ये है, ठीक है, और मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, तो अगर मेरे को अब जंप लेनी है तो मैं यहाँ पे सेकंड इंडेक्स पे हूँ, मतलब जीरोथ इंडेक्स पे हूँ, और मैं यहाँ पे टू जंप्स ले सकता हूँ। मैं या तो फर्स्ट इंडेक्स पे जा सकता हूँ या मैं सेकंड इंडेक्स पे जा सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, ये मेरा, ये मेरा एंड पॉइंट है और यहाँ से मैं जंप लेता हूँ तो मैं फा, फारदेस्ट कितना जा सकता हूँ, सेकंड इंडेक्स तक जा सकता हूँ, राइट। तो उसके बाद यहाँ पे ध्यान से देखो, हमने देख लिया कि अगर हम अपनी जंप कंप्लीट करेंगे तो हमारी फर्स्ट जंप हो रही है आंसर में, इसलिए हमने इंक्रीमेंट कर दिया, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे मैं या तो थर्ड इंडेक्स पे जाऊँगा या मैं फर्स्ट इंडेक्स पे जाऊँगा, राइट। फिर मैं यहाँ पे फारदेस्ट और कितना जा सकता हूँ, अगर मैं सिर्फ फर्स्ट सेकंड इंडेक्स तक जाता हूँ, अगर मैं अपनी पूरी जंप लेता हूँ तो मैं सिर्फ थर्ड इंडेक्स तक जा पाऊँगा, राइट। और अगर मैं अपने फर्स्ट इंडेक्स पे जंप लेता हूँ तो मैं फोर्थ इंडेक्स पे जा पाऊँगा। तो फारदेस्ट क्या है मेरा यहाँ पे, फोर्थ इंडेक्स तक, राइट। जब ये मेरी जंप कंप्लीट हो जाएगी, अगर मैं थर्ड, या तो मैं थर्ड ले सकता हूँ या मैं फर्स्ट ले सकता हूँ, इन दोनों में से जो फारदेस्ट देगा, क्योंकि मुझे सबसे मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स में अपने एंड पे पहुँचना है रहेगा, राइट। तो यहाँ पे ऑब्वियसली थ्री चूज़ करूँगा, तो जो मेरा फारदेस्ट होगा वो फोर होगा, ठीक है। फोर्थ इंडेक्स पे मैं जा सकता हूँ ना, जैसे थर्ड, अगर यहाँ पे फर्स्ट इंडेक्स पे लूँगा मैं जंप और फिर उसके बाद थ्री प्लस करूँ, वन टू थ्री, तो मेरा फोर्थ इंडेक्स फारदेस्ट है, राइट। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे फारदेस्ट चूज़ करेंगे। उसके बाद मेरा ये जंप कंप्लीट हो जाएगा जब, तो मेरा फारदेस्ट क्या होगा, फोर होगा। आ रही बात समझ में। तो उसके बाद मेरा आंसर यहाँ पे टू हो जाएगा। जब ये जंप कंप्लीट हो जाएगी तो मेरा आंसर क्या है, टू हो जाएगा, क्योंकि एक और जंप मारेंगे ना अब हम। पहली जंप मेरी टू टू जीरो इंडेक्स से थी, फिर मेरी फर्स्ट इंडेक्स से दूसरी जंप थी, राइट। हम हर हर इंडेक्स पे जाएंगे, अपना फारदेस्ट कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मेरा फारदेस्ट देख लो ध्यान से, फारदेस्ट मेरा क्या आ रहा है, ए ऑफ वन में जब मैं प्लस कर रहा हूँ वन, तो मेरा फोर आ रहा है। आ रही बात समझ में? थ्री प्लस वन फोर होता है राइट। थ्री प्लस वन जिस इंडेक्स पे मैं हूँ उससे मेरे को तीन प्लस करूँगा तो चार आ रहा है, तो मेरा सबसे फर्देस्ट इंडेक्स क्या है, फोर है। और अगर मैं यहाँ पे करूँगा टू प्लस वन तो थ्री आएगा, मतलब मैं यहाँ से थर्ड सेकंड इंडेक्स से मैं थर्ड इंडेक्स तक ही पहुँच सकता हूँ, लेकिन मैं फर्स्ट इंडेक्स से फोर्थ इंडेक्स तक पहुँच सकता हूँ। तो मेरी जो जंप होगी वो फर्स्ट इंडेक्स से होगी, ठीक है। और जब भी मेरी जंप मेरे इंडेक्स तक बराबर हो जाएगी तो मैं अपना आंसर प्लस प्लस कर दूंगा। अब मेरी जो पुरानी जंप थी वो मेरे सेकंड इंडेक्स तक की बराबर हो गई, तो मैंने अपना आंसर प्लस प्लस कर दिया। जब हमारी जंप कंप्लीट हो जाएगी तो हम अपनी मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स को प्लस प्लस कर देंगे। अब मैं नेक्स्ट जंप लेनी है, मेरे को नेक्स्ट जंप लेनी है। अब मेरी नेक्स्ट जंप क्या होगी, मैंने या तो ये थर्ड ये लिए ना तीन इंडेक्स, या तो मेरी वन होगी या मेरी ज़ीरो होगी या मेरी टू होगी, इन्हीं तीनों में से होगी राइट। तो अब देख लेते हैं अब मैं फारदेस्ट कौन सी जंप से जा पा रहा हूँ। क्या मैं ज़ीरो से जा पा रहा हूँ? जो मेरा करंट इंडेक्स है अगर मैं इससे जंप लूँगा तो मैं एक भी स्टेप आगे नहीं बढ़ पा रहा राइट। तो मेरा फर्देस्ट इंडेक्स भी यही हो जाएगा, थ्री हो जाएगा राइट। लेकिन अगर मैं टू से जंप लूँगा तो मैं या तो फाइव पे जा सकता हूँ या मैं सिक्स पे जा सकता हूँ। फर्देस्ट सबसे फार वाला लूँगा मैं, तो मेरा फारदेस्ट जो होगा वो मेरा सिक्स होगा। तो यहाँ से अब मुझे जंप लेनी है फोर्थ इंडेक्स से, तो मेरा आंसर प्लस होगा। आंसर मेरा फिर प्लस हो गया, मिनिमम नंबर जंप्स हो गई तीन, मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स कितनी हो गई, तीन हो गई। और मैं यहाँ से डायरेक्ट अपने लास्ट इंडेक्स पे पहुँच चुका हूँ राइट। तो मुझे एक और जंप लेने की ज़रूरत है ही नहीं। हमने अपना वो उसको क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर दिया है। होप सो ड्राई रन समझ में आया होगा हमें क्या करना है। कुछ भी नहीं करना, हर एक जंप पे बस कैलकुलेट करना है कि कितना फारदेस्ट इंडेक्स में जा पा रहा हूँ। इसको कोड करते हैं फटाफट से। तो हमने इस क्वेश्चन में क्या करा है, सबसे पहले तो मैं एक बेस केस लिखता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले एक एन वेरिएबल हम डिफाइन करेंगे जो कि होगा मेरा नम्स डॉट साइज, ठीक है। उसके बाद होगा int steps is equal to zero. एक स्टेप्स नाम का वेरिएबल बनाया है, एक मैक्स जंप कितनी बड़ी जंप मैं ले सकता हूँ पर्टिकुलर इंडेक्स से, और मेरी जंप, ये मेरा आंसर वेरिएबल होगा जंप, जो मैं मिनिमम नंबर ऑफ जंप लिख देता हूँ, मिन जंप, ठीक है। ये मेरा आंसर है, इसको मैं आखिरी में रिटर्न कर दूंगा ऐसे, रिटर्न मिन जंप, ये मैं अपने फंक्शन को रिटर्न कर दूंगा मिनिमम जंप्स, ठीक है। अगर मेरा एन जो है, अगर मेरी एन जो है, मेरा अरे का साइज जो है वो लेस देन या इक्वल टू वन है, तो मतलब मैं ऑलरेडी आखिरी पे हूँ राइट। अगर मेरे अरे का साइज़ ही एक है, अगर मेरा अरे का साइज़ ही एक है तो मतलब मुझे कोई जंप करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऑलरेडी लास्ट इंडेक्स पे हूँ अरे के, तो डायरेक्टली मैं रिटर्न कर सकता हूँ zero right. If I am already if I am already at the last index so we we don't need to make a jump, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन में यही कह रखा है ना कि हमको लास्ट इंडेक्स तक जाना है, लेकिन या तो हम ऑलरेडी लास्ट इंडेक्स में तो हम डायरेक्टली ज़ीरो रिटर्न कर देंगे। फिर हम एक फॉर लूप लगाते हैं यहाँ पे, int i is equal to zero, i less than n minus one, i plus plus, ठीक है।
तो I less than minus one क्यों करा, क्योंकि मुझे सिर्फ लास्ट इंडेक्स तक जाना है, तो मेरे को लास्ट इंडेक्स एक्चुअली उसके लिए कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, मैं हर बार वेरिए हर बार अपने ड्राई रन में क्या कर रहा हूँ, मैं सबसे पहले क्या कर रहा हूँ, अपनी मैक्स जंप कैलकुलेट कर रहा हूँ कि पर्टिकुलर इंडेक्स से मैं कितनी बड़ी जंप मार सकता हूँ। मैक्स जंप, जो मेरी मैक्स जंप होगी वो मेरी मैक्स जंप कॉमा, कैसे कैलकुलेट करूँगा कि कितनी बड़ी जंप, जो मेरा पर्टिकुलर इंडेक्स पे जंप दे रखा है प्लस आई। यहाँ से मैं दो इंडेक्स आगे जा सकता हूँ ना, वन और टू पे, तो जीरो प्लस टू मेरा फारदेस्ट इंडेक्स हो गया। आ रही बात समझ में? फारदेस्ट कैलकुलेट कर रहे हैं हम अपना, कितना फारदेस्ट तुम जा सकते हो। वन से मैं कहाँ तक जा सकता हूँ, one plus three fourth, fourth index तक जा सकता हूँ। वन प्लस थ्री ही क्यों करा, क्योंकि यहाँ से मैं तीन इंडेक्स की जंप मार सकता हूँ, और मैं कौन से इंडेक्स पे हूँ, फर्स्ट इंडेक्स पे हूँ, तो फर्स्ट से तीन जंप मार सकता हूँ, पहली दूसरी तीसरी, तो वन प्लस थ्री करूँगा तो फोर्थ इंडेक्स आ जाएगा ना, फोर्थ इंडेक्स आ जाएगा। देखो फारदेस्ट इसका फोर है। आ रही बात समझ में? इसलिए मैंने यहाँ पे nums of I plus I कर दिया, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। हम यहाँ पे अपनी मैक्सिमम जंप कितनी मार सकते हैं, maximum jump from a particular index, ठीक है। अब, अब हमने क्या लॉजिक लगाया अपनी जंप, मतलब अपनी मिनिमम नंबर ऑफ जंप्स को कैलकुलेट करने का। यहाँ पे हमने लॉजिक ये लगाया कि जो मेरे स्टेप्स, जो मेरे स्टेप्स हैं, मैं यहाँ से सिर्फ दो स्टेप ज़्यादा आगे जा सकता हूँ, राइट। मैं सिर्फ अपने दो स्टेप, मतलब मेरी एक जंप कब कंप्लीट हो रही है, मेरी एक जंप कब कंप्लीट होगी, जब मेरा आई मैक्स जंप के बराबर होगा तब मेरी जंप कंप्लीट हो गई, राइट। यहाँ से मैं दो मैक्सिमम जंप मेरी कितनी होगी, दो, दो लेंथ की जंप हो सकती है, वन या टू, इन दोनों में से मुझे एक कोई चूज़ करना पड़ेगा। आ रही बात समझ में? अब इन दोनों में से मुझे मैक्सिमम चूज़ करना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा जब मेरी जंप कंप्लीट हो गई, जब मेरी जंप कंप्लीट हो गई मतलब जितनी मैक्सिमम पॉसिबल वेरिएबल पे मैं जा सकता हूँ, ऐसे या तो मैं वन पे जा सकता हूँ या मैं टू पे जा सकता हूँ। जब मैं टू पे चले जाऊँगा ना तो मैंने सारे आइटरेट कर दिए होंगे ना, मेरे को पता होगा कितनी मैं मैक्सिमम जंप ले सकता हूँ इन दोनों में से, तो मेरी जंप प्लस प्लस कर दूंगा। यहाँ पे मैं अपने मिन जंप को प्लस प्लस कर दूंगा, मिनिमम जंप को प्लस प्लस कर दो, ठीक है। और तुमको पता चल गया है, और तुमको पता चल गया है जो मेरे नेक्स्ट स्टेप्स है, जो मेरे स्टेप्स है अगले, सॉरी यहाँ पे स्टेप्स होगा, यहाँ पे स्टेप्स होगा, ठीक है। जो मेरे नेक्स्ट स्टेप्स होंगे वो मेरे मैक्सिमम जंप के बराबर होंगे। स्टेप्स जो होंगे, जितने तुम अगले स्टेप्स ले सकते हो वो मैक्स जंप के बराबर होंगे, ठीक है। आ रही बात समझ में? यहाँ पे स्टेप्स क्या है मेरे, जैसे यहाँ पे दो है, देखो मैं एक स्टेप ले सकता हूँ, दो स्टेप ले सकता हूँ। अब इन दोनों में से मैक्सिमम क्या है, तीन, तो मैं अब अगले कितने स्टेप ले सकता हूँ, तीन मैक्सिमम स्टेप ले सकता हूँ, तीन मैक्सिमम स्टेप ले सकता हूँ। आ रही बात समझ में? तो ये मेरे मैक्सिमम स्टेप्स होंगे अगले के लिए। और जब मेरे स्टेप्स बराबर हो जाएंगे, मतलब इस-, इससे ज़्यादा लंबी जंप नहीं है, तुम अपनी जंप को प्लस प्लस कर दो क्योंकि अब तुम्हें दूसरी जंप लेनी है। यहाँ पे मुझे जब ये टू पे आ जाएगा तो मुझे दूसरी जंप लेनी पड़ेगी। आ रही बात समझ में? फिर उसके बाद से मुझे इन दोनों में से चूज़ करना पड़ेगा कि कौन सी मेरी मैक्सिमम जंप है।
आई थिंक ये समझ में आ गया होगा। When I, I have exhausted my steps, I need to change my steps to next max jump and increment the min jump. Okay? जब मेरे स्टेप्स मतलब जो मेरी प्रीवियस जंप है अगर वो वाले स्टेप्स मैंने सारे एग्जॉस्ट कर लिए तो मतलब मुझे नेक्स्ट पॉसिबल मैक्सिमम जंप मारनी है। मतलब इन दोनों में से जो मैक्सिमम होगा वो वाली जंप मारनी है, फिर उसके बाद इन दोनों में से जो मैक्सिमम होगा वो वाली जंप मारनी है, राइट। यही तो कर रहे थे हम। हम हमेशा अपनी जो हमारी प्रीवियस इंडेक्स में से क्या देख रहे हैं कि कितनी मेरी लंबी जंप हो सकती है, और उन सारी, अ, मतलब सब, सब इंडेक्स पे जाके देख रहे हैं कि यहाँ से मैं कितना दूर जा सकता हूँ, क्योंकि मुझे जितना जल्दी पॉसिबल है लास्ट इंडेक्स पे जाना है। तो आई थिंक मैंने बहुत सिंपल करके इस क्वेश्चन को बता दिया है। एक बार इसको रन करके देखते हैं। तो, अ, यहाँ पे ब्रैकेट्स नहीं लगाए हैं, ये फंक्शन होता है, ठीक है, तो यहाँ पे ऐसे लिखते हैं। तो हमने सक्सेसफुली सॉल्व कर लिया। एक बार सबमिट कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। तो होप सो समझ में आया होगा, हमने बहु-, बहुत ईजीली ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो, अ, एक बार ड्राई रन देखो, एक बार कॉपी में खुद करके देखो, बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। एक इंडेक्स से हम जंप मार सकते हैं, हमको बस ये कैलकुलेट करना है कि कौन से, मतलब जितने भी नंबर ऑफ इंडेक्सेस हैं, जैसे मैं एक इंडेक्स से दो जंप मार सकता हूँ, दो इंडेक्स पे जंप मार सकता हूँ, तो उन अगले दो, दो इंडेक्स पे मैं जंप मार सकता हूँ ना, उनमें से मुझे मैक्सिमम लेना है, फिर उसको उस मैक्सिमम इंडेक्स, मतलब जैसे थ्री आ गया, थ्री और वन है, तो मैं तीन लेंथ की जंप मार सकता हूँ उसके बाद, राइट। तो अगले तीन में से मैक्सिमम कौन सा है, ऐसे ही करते करते तुमको देखना है कि तुम कितनी जल्दी आखिरी वाले पे पहुँच सकते हो। तो ये हमारा ओ ऑफ एन टाइम में solution हो रहा है और हमने कोई डेटा स्ट्रक्चर नहीं लिया, तो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वाइज भी ओ ऑफ वन में सॉल्व हो रहा है। Thank you guys.